नमस्कार मित्रों, आज के वक्तव्य में हम भगवती चरण वर्मा के उपन्यासों में उनके नियतिवादी दृष्टिकोण पर चर्चा करते हुए उनके उपन्यासों पर विहंगम दृष्टि डालेंगे। वर्मा जी का नियतिवादी दृष्टिकोण अंधविश्वास, दुखवाद, अकर्मण्यता, निराशावाद, पलायनवाद, इनके विरुद्ध कर्म में विश्वास रखता है। उनका मानना था कि मनुष्य वस्तुतः परिस्थितियों का दास है। वो जो भी कार्य करता है वो परिस्थितियों के वशीभूत होकर, उससे प्रेरित होकर करता है। अतः परिस्थितियों से वशीभूत होकर अनुचित कार्य करने के स्थान पर वर्मा जी मनुष्य को निरंतर संघर्ष करने की प्रेरणा देते हैं। चित्रलेखा उपन्यास में उनकी उक्ति है, मनुष्य की विजय वहीं संभव है जहां वह परिस्थितियों के चक्र में पड़कर उसी के साथ चक्कर ना खाए, वरन अपने कर्तव्य कर्तव्य पर विचार रखते हुए उस पर विजय पाए। बहुत जरूरी है कि हम परिस्थितियों का दास ना बने, क्योंकि परिस्थितियां हमसे कुछ भी करा सकती हैं। इसके स्थान पर हमें परिस्थितियों से जूझना होगा, लड़ना होगा, अपने लिए अलग से स्थितियों का निर्माण करना होगा, तभी हम अपने गंतव्य तक, अपने लक्ष्य तक जा सकते हैं। त्रिपदगा उपन्यास में उन्होंने इस बात की चर्चा करते हुए कर्म योग का समर्थन किया है। उनके अनुसार मैं गीता को भी तो नियतिवाद का प्रतिपादन ही मानता हूँ, जहाँ की निराशावाद से भरी अकर्मण्यता के स्थान पर आशावाद युक्त कर्म मार्ग को नियतिवाद का रूप माना गया है। अगर हम गीता को ध्यान से पढ़ें तो गीता में भी निराशा के लिए कोई स्थान नहीं है।
गीता हमें कर्म के लिए प्रेरित करती है, हमारे अंदर आगे बढ़ने की लालसा उत्पन्न करती है। गीता भी हमें यह सिखाती है कि उचितानुचित की परवाह ना करते हुए हमें अपने कर्म पर अपनी दृष्टि केंद्रित रखनी चाहिए और यही बात हमें भगवती चरण वर्मा अपने उपन्यासों के माध्यम से बताते हैं। डॉक्टर बैजनाथ प्रसाद शुक्ल के अनुसार भगवती चरण वर्मा ने समाज को उसकी यथार्थ स्थिति से अवगत कराते हुए भलाई बुराई, सुख दुख का चित्रण कर मानव मन की गहराइयों को थाहा कर सामाजिक समस्याओं पर अपने उपन्यासों के कथानक का निर्माण किया है। वर्मा जी ने उपन्यास लेखन का प्रारंभ समस्या प्रधान उपन्यासों के सृजन से किया। 1922 में वकालत करने के उपरांत उन्होंने चित्रलेखा उपन्यास लिखा, जिसमें उन्होंने तार्किक दृष्टि अपनाते हुए जीवन मूल्यों की, पाप और पुण्य की व्याख्या करने का समुचित प्रयास किया है। पाप पुण्य के संदर्भ में उन्होंने चित्रलेखा के द्वितीय संस्करण में अपनी उद्भावना प्रकट करते हुए लिखा, चित्रलेखा एक समस्या है। मानव जीवन के तथा उसकी अच्छाइयों और बुराइयों के देखने का मेरा अपना दृष्टिकोण है और मेरी आत्मा का अपना संगीत भी। उन्होंने कहीं पर भी ये नहीं कहा कि जो वो कहते हैं या पाप और पुण्य की वो जिस प्रकार की व्याख्या कर रहे हैं वही व्याख्या सर्वमान्य होनी चाहिए। उन्होंने अपना मत स्थापित किया, अपना दृष्टिकोण बताया और फिर पाठक को खुला छोड़ दिया कि वो चाहे तो भगवती चरण वर्मा के विचारों से सहमत हो और यदि सहमत नहीं है तो वो अपनी दृष्टि से अपने जीवन को जीने के लिए स्वतंत्र है। इस प्रकार से उन्होंने अपने उपन्यासों में अपने जीवन दर्शन को, अपने नियतिवादी दृष्टिकोण को उपना, अपनाने का प्रयास किया है। उनका पहला औपन्यासिक कृति पतन है।
पहली उपन्यासिक कृति होने के कारण यह उपन्यास शिल्प की दृष्टि से शिथिल है। इसमें उपन्यास के तत्वों की समुचित व्याख्या नहीं की गई। उपन्यास के जितने भी तत्व विभिन्न विद्वानों द्वारा बताए गए हैं, उनका पूर्णतः निर्वाह इस उपन्यास में नहीं मिलता। उनका सर्वाधिक लोकप्रिय उपन्यास चित्रलेखा है, जिससे उन्हें उपन्यासकार के रूप में ख्याति प्राप्त हुई। यह उपन्यास आभिजात्य संस्कृति पर आधारित है। इसका कथावस्तु लोक कथाओं में उल्लिखित परंपराओं के अनुसार हमें मिलती है, जहां कोई राजकुमार किसी वस्तु को खोजने के लिए दुर्गम स्थान पर जाता है, विविध कठिनाइयों को पार करता है और उन कठिनाइयों को पार करता हुआ अपने लक्ष्य को प्राप्त करता है। इस उपन्यास में हमें उस समाज में, उस लोक में, उस समय में प्रचलित विभिन्न त्योहारों का सजीव अंकन दिखाई देता है। चाहे ये त्योहार जन्माष्टमी का हो, होली का हो, उस समय किस प्रकार के रीति रिवाज, किस प्रकार के संस्कार दिखाई देते थे, इसका भी समुचित उल्लेख उपन्यास में दिखाई देता है। जन्म, विवाह, पर्दा प्रथा, बहुविवाह प्रथा आदि का भी इस उपन्यास में विवेचन किया गया है। इसके साथ ही साथ लोक विश्वासों का, धार्मिक संकीर्णताओं का, जहां धर्म की आड़ में समाज ज्योतिष पर विश्वास करने लगता है, तंत्र मंत्र इत्यादि पर उसका विश्वास बढ़ने लगता है, वो शाप से भयभीत होता है, वरदान पाकर उत्साहित होता है, पूर्व जन्म की बात करता है, इन सब का भी उन्होंने अपने इस उपन्यास में समावेश किया है। इसके साथ ही तदयुगीन समाज में किस प्रकार की वेशभूषा पहनी जाती थी, उस समय किस प्रकार का रहन सहन था, आचार विचार था, किस प्रकार की शिक्षा व्यक्ति लेता था, उस शिक्षा का उसके जीवन में क्या महत्व था, इस पर भी प्रकाश डाला गया है।
इस उपन्यास में हम देखें तो प्राकृतिक वातावरण को भी वर्मा जी भूले नहीं हैं। उन्होंने प्राकृतिक परिवेश को भी खुलकर यहाँ पर लिपिबद्ध किया है। डॉक्टर धर्मवीर भारती के मतानुसार सच पूछें तो चित्रलेखा की सारी ऐतिहासिक परिवेश की कल्पना परिलोक की कल्पना जैसी है, जहाँ राजा है, महल है, नर्तकी है, दरबार है, जाम है। केवल सुविधा के लिए एक ऐतिहासिक काल की कल्पना है, वरना यह सारी कथा कालातीत है। केवल मनुष्य मन में घटित होती है। पाप और पुण्य के बुनियादी प्रश्न की धरती पर बाहर कुछ मन में घटते वाद विवाद को प्रभावित नहीं करता। कहने का मतलब है कि इस उपन्यास में हमें सामंतों के जीवन की, उस समाज में वैश्याओं के जीवन की, नर्तकियों के जीवन की झांकी तो मिलती ही है। इसके साथ ही मनुष्य के अंदर पाप और पुण्य को लेकर जो दुविधा निरंतर घटती रहती है कि हम अपने जीवन को किस प्रकार से जिएं, किस प्रकार से हम अपने आप को स्थापित करें, किस प्रकार से हम अपने जीवन को गतिशील बनाएं, इसके विषय में भी वर्मा जी ने अपनी बात को रखा है। उनका उपन्यास तीन वर्ष काम समस्या के कारण उत्पन्न यौन विकृति और इसके साथ ही अर्थजनित मानसिक असंतोष को पाठकों के सामने लिपिबद्ध करता है। इस उपन्यास में हमें मिथ्या आडंबर, छल कपट, मानवीय कोमल वृत्तियों के कलुषित होने का भी पता चलता है। किस प्रकार से हम अपने आप को, अपनी सहजता को छुपाते हैं, दूसरों के सामने हम वो दिखाने का प्रयास करते हैं जो हम वस्तुतः नहीं हैं, और इस प्रकार से साम दाम दंड भेद को अपनाकर हम अपने जीवन को सुखी बनाने का प्रयास करते हैं। आज के समय में हमारी सारी कोमल सद्भावनाएं, संवेदनशीलताएं पता नहीं कहाँ जाकर विलुप्त हो गई हैं। मानव स्वार्थ प्रेरित हो चुका है और इस स्वार्थ के कारण, केवल अपने बारे में सोचते रहने के कारण वो किसी भी हद तक जाने से गुरेज नहीं करता। दूसरों की बात को, दूसरों के वर्चस्व को, दूसरों की चीज़ों को छीनने में, उसके पैरों को घसीटने में, उनका, उनके ऊपर दोषारोपण करने में मनुष्य पीछे नहीं हटता है। आज हमारे लिए जितने भी मानव मूल्य थे वो धीरे-धीरे विघटित होते जा रहे हैं। हमें केवल अपने बारे में सोचने के लिए हम विवश हो चुके हैं। नए समाज के साथ हम अपने लिए नए मूल्य गठित कर रहे हैं। उपन्यास में प्रभा विवाह को स्त्री और पुरुष के मध्य एक आर्थिक संबंध स्वीकार करती है। उसे लगता है कि विवाह व्यक्ति इसलिए करता है क्योंकि वो आर्थिक दृष्टि से मजबूत होना चाहता है, वरना विवाह का कोई औचित्य नहीं है। वर्मा जी का उपन्यास टेढ़े मेढ़े रास्ते विभिन्न साम्यवादी और क्रांतिकारी पार्टियों की कमियों को पाठकों के सामने उद्घाटित करता है और इसके साथ ही ये उपन्यास ये भी बताता है कि क्रांतिकारी मार्ग का अनुसरण करने वाले व्यक्ति चाहे उस मार्ग का अनुसरण करते समय कुछ भी अपनाएं, उचित या अनुचित, किसी भी तरह से अपनी बात को मनवाएं, पर उनके अंदर मानवीयता का गुण होना अति आवश्यक है। मनमोहन जनता को संत्रास और पीड़ा से मुक्त कराने के लिए इस उपन्यास में डाके डालता है। डाके डालना निश्चित रूप से कोई भी व्यक्ति उचित नहीं कह सकता, किंतु यहाँ पर मनमोहन का डाके डालना उसके स्वयं के स्वार्थ से प्रेरित नहीं है। वो वस्तुतः जनता को पीड़ा से उन्मुक्त करना चाहता है। इसी तरह से प्रभानाथ और वीणा, ये दोनों पात्र क्रांतिकारी मार्ग अपनाते हैं और अंत में मानवीय उच्चादर्शों से युक्त दिखाई देते हैं। डॉक्टर कुसुम वार्ष्णेय के मतानुसार टेढ़े मेढ़े रास्ते में पाठक की सहानुभूति स्वभावतः आतंकवाद के प्रति हो जाती है, क्योंकि वह जनमानस की स्वाभाविक और कल्याणकारिणी हिंसा के सबसे निकट है और उसके सामने गांधीवाद का उदात्त परिवेश भावात्मक दृष्टि से कमजोर दिखने लगता है।
गांधीवादी दर्शन कि यदि कोई आपको एक गाल पर मारे तो आप दूसरा गाल आगे कर दें, कई बार उचित नहीं लगता। हमें वो मार्ग अपनाना चाहिए जो जन सामान्य के लिए कल्याणकारी हो, और कई बार इस मार्ग को अपनाने के लिए हमें हिंसा का प्रयोग भी करना पड़ता है। इस उपन्यास में कालांतर में आतंकवाद को असफल दिखाकर उपन्यासकार ने ये समझाने की भी चेष्टा की है कि प्रत्येक वाद का नेता बौद्धिक रूप से अपने मत को पुष्ट करता है, किंतु चाहे वो ऊपर से अपनी बात को, अपने मत को, अपने विचार को पुष्ट करता दिखाई देता है, किंतु भावात्मक रूप से उससे कहीं पर भी जुड़ा हुआ दिखाई नहीं देता। डॉक्टर कुसुम वार्ष्णेय ने अन्यत्र एक स्थान पर टेढ़े मेढ़े रास्ते के विषय में लिखा है, टेढ़े मेढ़े रास्ते का एक विशेष पैटर्न है। तिवारी परिवार का हर एक प्राणी किसी वाद का समर्थक अथवा पोषक है, केवल बौद्धिक रूप से, भावात्मक रूप से नहीं, और उस हर एक प्राणी का एक प्रतिरूप, काउंटर पार्ट है, जो शुद्ध रूप से भावात्मक है। रामनाथ तिवारी का प्रतिरूप भगड़ू मिश्र है, दयानाथ का प्रतिरूप मार्कंडेय है, उमानाथ का प्रतिरूप ब्रह्मदत्त है और प्रभानाथ का प्रतिरूप मनमोहन है। इन प्रतिरूपों की सहायता से लेखक के अंदर वाले कलाकार ने इन वादों की कमजोरियों और कमजोरियां दिखाई हैं। कह सकते हैं कि हर व्यक्ति के दो रूप होते हैं, सत और असत, अच्छा और बुरा। व्यक्ति सापेक्ष परिस्थितियों के अनुकूल व्यक्ति अपने इन दोनों रूपों के अनुसार कार्य करता है और इसलिए उपन्यासकार ने अपने पात्रों के प्रतिरूपों की भी सृष्टि कर कर ये बताया है कि ज़रूरी नहीं है कि व्यक्ति जिन विचारों को जोर शोर से दूसरों के सामने स्थापित करने की बात करता है, वस्तुतः वह भावात्मक रूप से भी उन विचारों से सहमत हो। उनका उपन्यास आखिरी दाव घटनाओं, संवेगों के माध्यम से पात्रों को एक दूसरे के निकट लाकर जिज्ञासा उत्पन्न करता है। इस उपन्यास में रचनाकार ने यह बताने का प्रयास किया है कि व्यक्ति अपने आप में कुछ नहीं है। हम जो कुछ करते हैं ये पूर्व निश्चित है। इसे आप विधान कह लीजिए, नियति कह लीजिए या भाग्य कह लीजिए, ये हमारे आगे आगे चलती हैं। पात्र या व्यक्ति जो करना चाहता है अपने जीवन में जरूरी नहीं है कि हम वो कर ही पाएं। विधानानुसार, भाग्यानुसार परिस्थितियां बनती बिगड़ती रहती हैं और हमें उन परिस्थितियों के अनुसार अपने निर्णयों में, अपने समाधानों में, अपने विचारों में परिवर्तन करना पड़ता है। इस उपन्यास में वर्मा जी ने अपने फिल्म जगत के अनुभवों को, वहां के फैले भ्रष्टाचार को, स्वार्थपरता को, प्रदर्शन प्रियता को भी अंकित किया है। रामेश्वर अपना गांव छोड़कर मुंबई चला आता है, जहां उसका परिचय अपने प्रेमी के साथ घर से जेवर इत्यादि चुरा कर भागी हुई चमेली से होता है। चमेली अपने प्रेमी को छोड़ देती है और रामेश्वर के साथ रहने लगती है। फिल्म कंपनी में काम करने वाली राधा नए माल की खोज में जगमोहन के साथ मिलकर नवरात्रि का आयोजन करती है और चमेली उसके इस आयोजन में, उसके इस जाल में पूरी तरह से फंस जाती है और राधा की समृद्धि को देखकर, उसके चकाचौंधपूर्ण जीवन को निहार कर वो उस जैसा जीवन जीने की कामना करने लगती है। वो भूल जाती है कि वो किस दलदल में फंसने के लिए अपने पैर उठा चुकी है। अपने खिलौने उपन्यास का कथानक अत्यंत संक्षिप्त है। अपने आप में तीखे व्यंग को समेटे हुए है। इस उपन्यास में उपन्यासकार ने संयोग और आकस्मिक घटनाओं का समावेश किया है, तनावों की उत्पत्ति की है और इन तनावों के माध्यम से कथा का विकास किया है। इसके साथ-साथ उन्होंने पात्रों के साथ-साथ प्रतिद्वंदी पात्रों की सृष्टि करके एक प्रकार से उत्सुकता, कौतूहलता और नाटकीयता का समावेश किया है। अपने खिलौने उपन्यास का प्रत्येक पृष्ठ हास्य और व्यंग से परिपूर्ण है। उपन्यास का प्रत्येक पात्र, चाहे वो मीना हो, अशोक हो, युवराज हो, अपने आप में महत्वपूर्ण है। इनके अंदर बहुत अधिक पैसा कमाने की होड़ है। प्रेम के लिए एक ऐसी प्यास दिखाई देती है जो कभी बुझने का नाम नहीं ले रही। ईर्ष्या से ये पात्र एक दूसरे का जीवन नष्ट करने के लिए उतारू रहते हैं, झूठ बोलते हैं, स्वार्थपूर्ण आचरण करते हैं। और अगर हम ध्यान से देखें तो ये पात्र जिस प्रकार से हमारा जीवन प्रतिपल बदलता है, उसी तरह से ये पात्र प्रतिपल बदलते दिखाई देते हैं। उपन्यासकार में इस उपन्यास में लखनऊ की संस्कृति को भी बहुत सुंदर ढंग से अपने पाठकों के समक्ष उपस्थित किया है। बटेरबाजों का वर्णन हो, चाहे कलाकारों की कलाबाजियों की बात हो, दोनों का चित्रण बहुत सजीव यथार्थ मिलता है।
एक स्थान पर जहां उन्होंने जूते का महत्व बताया है, वो उद्धरण बहुत सुंदर है। हमारे समाज में जूते का महत्व सिर्फ मारपीट में है और मारपीट में जितना घिसा हुआ, जितना फटा हुआ जूता हो, उतना ही अच्छा माना जाता है। अंग्रेजी संस्कृति में जूते का स्थान बहुत ऊंचा है। दावत तवाज़ा, सभा सोसाइटी, नाच गाना, सभी जगह आपको जूता पहनकर जाना पड़ता है। रोज सुबह लोग बाग जैसे देवता पर फूल चढ़ाते हैं, उसी तरह जूते पॉलिश करते हैं। यहाँ व्यंग के माध्यम से उपन्यासकार ने बताने की चेष्टा की है कि पाश्चात्य संस्कृति में हम किस प्रकार से जूते को किसी भी व्यक्ति की समृद्धि का आईना मान लेते हैं। अगर किसी व्यक्ति ने, चाहे वो कितना भी शिक्षित क्यों ना हो, कितना भी ज्ञानी क्यों ना हो, अनुभवी क्यों ना हो, अगर उसने घिसे पिटे जूते पहने हैं, बिना पॉलिश के जूते पहने हैं, तो हम उसको गवार कहने लगते हैं। इस प्रकार से उन्होंने व्यक्ति के के अंदर किस प्रकार से अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता को लेकर एक हीन भावना दिखाई देती है, इसका अंकन किया है। मित्रों, हमने अपने इस व्याख्यान में उनके कुछ उपन्यासों पर विहंगम दृष्टि डालने का प्रयास किया है, जिसमें अपने खिलौने, आखिरी दाव, चित्रलेखा, टेढ़े मेढ़े रास्ते, तीन वर्ष को हमने लिया है। अपने अगले वक्तव्य में हम उनके अन्य उपन्यासों पर भी चर्चा करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि उनके उपन्यास कथानक की दृष्टि से किस प्रकार से एक दूसरे से भिन्न हैं तथा उन्होंने अपने उस उपन्यास विशेष में अपनी किस जीवन दृष्टि को समेटने का प्रयास किया है, किस प्रकार से वे अपने उपन्यासों के माध्यम से घिसी पिटी मान्यताओं का, रूढ़ियों का, सामाजिक बंधनों का, जकड़नों का विरोध करते हैं और व्यक्ति को अपने लिए एक नया मार्ग, नई दृष्टि, नए विचार को जागृत करने का, रेखांकित करने का, उसको एक अपने लिए एक नई जीवन दृष्टि के साथ साथ नियमों का निर्माण करने के लिए प्रेरित करते हैं। धन्यवाद।